शानदार फॉर्म में चल रहे भारतीय ओपनर रोहित शर्मा ने न्यूजीलैंड के खिलाफ तीसरे वनडे में खेलते हुए एक नया मुकाम छू लिया। भारत के लिए खेलते हुए छक्के लगाने की लिस्ट में रोहित अब महेंद्र सिंह धोनी के बराबर आ गए हैं और आगे निकलने के लिए अब उन्हें सिर्फ एक और गेंद को सीधा सीमा रेखा के बाहर पहुंचाना है। सोमवार को हुए मैच में रोहित शर्मा ने वनडे में भारत के लिए खेलते हुए दो सौ पंद्रहवां छक्का लगाया। इस मैच में रोहित ने सतहत्तर गेंदों पर बासठ रन बनाए। अपनी पारी में उन्होंने तीन चौके और दो छक्के लगाए थे। बता दें कि भारत के लिए वनडे मैचों में सबसे ज्यादा छक्के लगाने की लिस्ट में रोहित शर्मा के बाद महेंद्र सिंह धोनी का नंबर आता है। उन्होंने वैसे तो अपने करियर में 222 छक्के लगाए हैं, लेकिन इनमें से सात उन्होंने एशिया इलेवन के लिए खेलते हुए हैं। धोनी के बाकी 215 छक्के team india की तरफ से हैं। उनके बाद मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर, सौरव गांगुली, युवराज सिंह का नंबर आता है। बता दें कि cricket इतिहास में सबसे ज्यादा छक्कों का रिकॉर्ड शाहिद afridi के नाम है। उन्होंने अपने करियर में कुल तीन सौ इक्यावन छक्के लगाए। इसमें वह पाकिस्तान के साथ साथ एशिया और आईसीसी इलेवन के लिए भी खेले। उनके बाद Chris Gayle, Sanath Jayasuriya, महेंद्र सिंह धोनी का नंबर आता है।